जय हिंद दोस्तों, Rojgar With Pinkesh में आपका स्वागत है। जो आज हम लेके हाजिर हुए हैं आपके लिए भारतीय वायुसेना भर्ती यही 2022, indianairforce bhrti 2022। देखिए जी, ये जो भर्ती है वो अप्रेंटिस की भर्ती है। तो इसमें एक, बात करते हैं हम इसकी पूरी डिटेल के बारे में, क्या क्या इसमें प्रोसेस है, पूरा क्वालिफिकेशन वगैरह क्या क्या मांगी गई है, क्या एज लिमिट है, उसके बारे में आज मैं पूरी जानकारी आपको दूंगा इस वीडियो के माध्यम से। तो सबसे पहले हम अगर क्वालिफिकेशन की बात करें तो क्वालिफिकेशन आप इसमें जो दी गई है वो है इसमें टेन प्लस टू। आपके पास या तो टेन, 10th होना चाहिए, ITI होना चाहिए, या फिर टेन प्लस टू होना चाहिए। टेन प्लस टू होना आपके साथ अनिवार्य है। अगर हम एज की बात करें तो एज जो है, इसकी एज लिमिट जो है 1 अप्रैल 2022 तक हो मान्य होगी। तो जनरल के लिए जो एज लिमिट है वो 14 से 21 वर्ष तक है, ओबीसी के लिए 14 से 24 वर्ष तक है, एससी से एसटी के लिए 14 से 26 ईयर तक ये एज लिमिट रखी गई है। क्वालिफिकेशन जैसा कि आप देख रहे हैं 10th या टेन प्लस टू होना चाहिए, या फिर 50% मार्क्स से, या फिर आपके पास ITI सर्टिफिकेट होना चाहिए विद 65% मार्क के साथ। अगर स्टिपेंड यानी कि जो सैलरी आपको मिलेगी मंथली उसकी बात करें हम तो इस सैलरी इसमें क्लियर कर दी गई है पहले ही। जो सैलरी दी जाएगी वो मंथली आपको 7,700 रुपये पेमेंट दी जाएगी। ये जो है एक साल के लिए आप indianairforce में आपको सेवा करने का मौका मिलेगा इसके तहत। ये देखिए, आप अगर ट्रेड की बात करें तो इसमें कौन-कौन सी ट्रेड है, तो ट्रेड में भी आपको बताता चलूँ। ट्रेड में है सीट मेंटल है, वेंडर वेल्डर हो गया, मैकेनिक है, रेडियो रीडर एयरक्राफ्ट है, कारपेंटर है, इलेक्ट्रीशियन एयरक्राफ्ट है, पेंटर है, फिटर है, ये आदि इसमें ट्रे-, ट्रेड दी हुई हैं। और चलिए अगर हम इम्पोर्टेंट डेट्स के बारे में बात करें तो इसकी इम्पोर्टेंट डेट जो हैं वो लास्ट डेट अगर बात करें फॉर्म की लास्ट डेट कब तक की है तो 19 फरवरी, 19 फरवरी तक इसकी लास्ट डेट है। और देखिए इसने एग्ज़ाम का भी क्लियर कर दिया है कि कब ये एग्ज़ाम कराएगा। तो इसका written written and practical exam जो होगा वो 1 से 3 मार्च के बीच में चलेंगे। डिक्लेरेशन लिस्ट यानी कि अब जो लिस्ट आएगी एग्ज़ाम होने के बाद जो फाइनल मेरिट लिस्ट लगेगी वो 17 मार्च को आपकी लग जाएगी। और कोर्स कमिंग, कोर्स कमिंग इनकी यानी कि जो कोर्स शुरू होगा वो 1 अप्रैल 2022 से ही आपका कोर्स स्टार्ट हो जाएगा। तो ये, ये एक थी आज की वायु, भारतीय वायुसेना भर्ती 2022 के बारे में छोटी सी डिटेल जो मैंने आपको दी। तो आप इसके लिए ये बहुत ही अच्छा मौका है, अगर आप indianairforce में जाना चाहते हैं तो इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। 10th या 12th लेवल से इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं और ये बहुत ही अच्छा मौका है आपको airforce में सेवा करने का, जो कि आपको ये परमानेंटली जॉब तो नहीं है, लेकिन आपको airforce में जाके 1 या 2 साल का एक्सपीरियंस मिलेगा और आपको इसके द्वारा एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी बना के airforce की तरफ से दिया जाएगा।
तो आज की वीडियो में इतना ही। जय हिंद, मिलते हैं अगली वीडियो ऐसी ही वीडियो में। तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड कमेंट करें। जय हिंद।